क्लास 11 चप्टर 1 जेट्स के बारे में आज हम लोग अच्छे से स्टडी करेंगे और हम बुक में ही डार्क कर दिये हैं इसलिए बुक में डार्क किये हैं ताके आपको हर चीजे समझ में आए कौन से चीजे कहां लिखा हुआ है हम कैसे पढ़ेंगे ठीक है कैसे सीखेंगे तो बुक से ही हम आपको सिखाय करेंगे बाकि एक्जामपल्स बगएरा को पीपर करेंगे देकिन इंट्रोडक्शन पार्ट जितने भी आएंगे आपको बुक में ही देखने को भी देंगे बुक्स में यह होता है कि हमें फता रहता है कि देख लिजए जैसे कि मैं है आपर लिखा हुआ ना sets and their representations तो यह बुक्स में हमें देखाई दे दिया तो इसी तरीके से हम आपको बुक्स में introduction पढ़ाय करेंगे समझाय करेंगे ठीक है और बाकी के हम examples भी आपको करवाएंगे और फिर exercise भी हम आपको करवाएंगे ठीक है तो first है chapter का नाम sets ठीक है first chapter है mathematics का ठीक है sets तो पहला topic है हम लोगों का sets and their representations sets और उसका representations हमें समझना है sets किसे कहते है a well-defined collection of an object is called sets ठीक है जो well-defined collection होते है उसी को हम set कहेंगे ठीक है समझ भी आ गया representation तो हम लोग इसके आगे वाला में पढ़ेंगे तो sets के बारे में जान लेजिए जैसे कि मैंने कहा कि बाबू बताओ तुम 10 से छोटे नमबर बताओ तो आप बता दोगे ना फिर 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 बता दोगे आराम से अगर मैं कहूं कि बताओ तो अपरेल से क्या आते हैं तुम आप बताओ गे फूरे यूनिवर्स में किसी से भी आप बुचियेगा तो अपरेल के बाद मैं ही बताओ और किसी से से पहले even number कौन कौन से होंगे 2468 मेरा भी जवाब यहीं होगा आपका भी जवाब यहीं होगा और किसी और से भी पूछ लीजिए कहीं भी उनका जवाब यहीं होगा तो इससे हमें क्या पता चल रहा है कि जो चीजे person to person change नहीं होते हैं उसी को हम set कहते हैं सबजबाया set किसे क होते हैं उसी को हम set कहते हैं सबजबाया ठीक है अब मैंने जैसे कि आप से कहा बाबू बताओ तुम मुझे साल के 12 महीने हैं तो कौन-कौन से हैं तो बोलोगे ना आप January, February, March, April यह बोलोगे आप भी यहीं बोलोगे हम भी यहीं बोलेंगे किसी और से पूछी वह यहीं बो बोलेंगे तो यह क्या हो गया यह हो गया क्योंकि यह बात जो हम बोल रहे हैं वही सेम तू सेम कोई और बोलेगा किसी से भी पुछा जाए तो सब का जब जवाब सेम तू सेम रह रहा है यानि कि person to person change नहीं हो रहा है तो इसका मतलब क्या है कि वह सेट है ठीक है अब चार पर जानते हैं देख लिए यहां पर लिखा वेना समस्ते हैं सेट के बारे में अच्छे से जानते हैं और नेचूरल नमबर लेस देन टेन अब टेन से कम और नमबर कौन से होते हैं तो यह किसी से भी अगर आप पचिएगा तो वह यही बताएंगे इसका मतलब क्या है कि य ूरी जब यह किनूंद नहीं हो रहा है तो हमारा सेट है सेकंड समस्ते हैं दरीवर्स ऑफफ इंडिया देखिए इंडिया की नदीं भारत की नदी कौन-कौन से होंगे बरहांपूत्र होंगे यमुणा होंगे गांगा होंगे ठिक है मेग näsecurity होंगे महन नादीह कशम़गे और बहुत सारे हो जाएंगे हमारे रिवर्स ऑफ इंडिया तो यह सारे जो इतने भी हैं रिवर्स ऑफ इंडिया collection of all rivers in India is a set याद रखिएगा collection of all rivers ठीक है collection of all rivers इंडिया इस अ सेट सब्च बहा गया थाड़ नमड समस्ते हैं दा वावेल्स ओफ द इंग्लिश अलफाबेट नेमली एई आई ओ यू यू यह सब को पता है हमें भी पता है आपको भी पता है किया किसी भी आदमी से भी पूछिएगा तो यही जवाब मिदेगा आपको यान लड़ात टाइप के होते हैं डिफरेंट होते हैं जैसे कि एक्यूट Cat Zach ट्रैंडल ओंट रिएं अंकर आईसओ आई हो रहा है जैसके मैंने कहा ना तो जो हम अभी जवाब दिये हैं वही जवाब आपको सबसे सुनने को मिलेगा कि वेरियर्ट काइंड्स आफ ट्रेंगल बताओ तो सब वो यही बताएंगे ठीक है तो इसका मतलब क्या है कि यह चेंज नहीं हो रहा है तो इसका मतलब क्या है यह भी हमारा एक सेट है और सेबेन और भी आजाएंगे वर्ड आपको 21 भी होंगे ठीक है 210 भी होंगे और भी आपके फैक्टर्स देखने को मिलेंगे तो जो हमें 210 का अगर आप फैक्टर निकालिएगा तो बहुत सारे होंगे नमबर जैसे की 2357 कुछ है यहाँ पर यह प्राइम फैक्टर है निकालें तो यही आएंगे ठीक है तो इसका मतलब क्या है कि यह सेट है हमारा नेक्स समस्ते हैं 5 नमबर 5 नमबर हो गया 6 नमबर समस्ते हैं the solution of the equation इस equation का अगर हम solution करेंगे तो हमें x का value 2 मिलेगा और 3 मिलेगा तो इसका मतलब क्या है मुझे से भी यही आएगा आप भी कीजेगा तो यही आएगा कोई भी teacher करे कोई भी student करे तो इसका value 2 और 3 ही आएगा इसका मतलब क्या है कि यह change नहीं हो रहा है तो इसका मतलब यह हमारा sit है ठीक है? तो यहाँ पर याद रखिए We note that each of the above example ठीक है? यह example जितने भी है Is a well-defined collection यह सारे क्या है? well-defined collection है ठीक है? of object तो जब सारे well-defined collection है तो इसका मतलब क्या है? set है ठीक है? समझ बहा गया? अब set का definition हुई अब आप यहाँ देख लिजिए A set is a well-defined collection of objects यह examples आपको जो दिखाए दिये है यह सारे क्या है? well-defined collection है और जब यह सारे well-defined collection है तो इसका मतलब क्या है? कि यह सारे हमारे set है clear? अब इसी में एक और topic था जो अब हम लोग समझते हैं representations यानि कि sets को किस चीज़ से representations करते हैं? उसके बारे में जानते हैं देखिए यहाँ पर है देखिए dear यह है हमारा ठीक है? यह हमारा representation symbol है यह जिसको हम लोग set को represent करते हैं यह capital N capital N का मतलब क्या होता है? the set of all natural numbers ठीक है? natural numbers को हम capital N से denote करेंगे तो यहाँ एक set हो गया ठीक है? only j1, 2, 3, 4 लिख रहे हैं आप वहाँ पर N is equal to 1, 2, 3 समझ भाए हैं ठीक है? तो natural number को हम N से denote करेंगे represent करेंगे यह capital Z है तो all integers z के लिए integers के लिए हम z लिखेंगे ठीक है? समझ भागा? Q the set of all rational numbers rational numbers के लिए Q हो जाएगा R हो जाएगा real numbers के लिए Z plus यहाँ Z है तो यह integers के लिए था तो Z plus लग जाएगा तो positive integer हो जाएगा ठीक है? clear और यहाँ पर Q plus Q यहाँ क्या है? rational number तो Q plus लग जाएगा तो positive rational number हो जाएगे R plus ठीक है? तो यहाँ R है तो R मेरा real number के लिए है लेकिन R पलस लग जाएगा तो positive real numbers हो जाएगे ठीक है तो यह represent करने के लिए है कि हम set को इस तरीके से represent करेंगे natural numbers को N से integers को Z से all rational numbers को Q से real number को R से Z पलस होंगे यानि कि positive integer को Z पलस से और positive rational number को Q plus से और फिर positive real numbers को R पलस से हम लोग denote करेंगे ठीक है तो यह हमें पता होना चाहिए यह भी आप notes में लिख लीजिएगा ठीक है यह तो मैं बता ही सुका हूँ अगर आप से कोई पूछे कि set बाभू बताओ किसको कहते हैं तो आप यह याद रख लिजिए a set is a well defined collection of objects उसी को हम set कहेंगे well defined collection होना चाहिए well defined collection का मतलब मैंने कहा कि बाभू मुझे 1 से 100 के बीच में number बताओ तो आप बता दीजेगा राम से 1 से लेकर और 99 तक आप पढ़ दीजेगा बता दीजेगा तो यह क्या हो गया well defined collection हो गया तो इसका मतलब क्या है कि यह set है ठीक है बलके आप ही नहीं बलके यह किसी से भी पूछा जाए तो सारे लोग यही जवाब देंगे ठीक है 1 से लेकर 99 तक counting सुना देंगे तो इसका मतलब क्या है कि यह well defined collection हो गया तो इसका मतलब कि यह set हो गया ठीक है अंदर वाले जो number है तो इसको हम element बोलेंगे या फिर आप objects बोलिए या members बोलिए समझ भागया clear next है set are usually denoted by capital letters यह set को यह जो है न यह set को capital letter A से denote कीजिए या B से denote कीजिए आप ठीक है या आप C से denote कीजिए ठीक है या फिर X से denote कीजिए ठीक है समझ में आया डियर या फिर Y से denote कीजिए या Z से denote कीजिए किसी से भी आप capital letter से ही आपको denote करना होगा set को समझ में आ गया capital letter ही होना चाहिए next समझते है third number line the elements of a set are represented by a small letter ठीक है माल लिजिए कि कोई A set है जिसके अंदर हमारे ववेल्स हैं A E I O U तो इसके अंदर जो होंगे न फिर अगर माल लिजिए later हैं तो वह later क्या होंगे a small letter में होना चाहिए क्या लिखा हो रहा है यहां पर ध्यान दीजिए a small letters में होना चाहिए a b c x y z कुछ भी हो तो मैंने यहां पर एक set लिया ए जिसके अंदर ववेल्स हैं A E I O U तो यह जो होंगे यह जिसको हम elements बोलिए यह objects बोलिए यह members बोलिए यह small letter में होंगे clear समझना आ गया तो यह चीज़े आपको तीनों पता होना चाहिए अब इसके आगले वाले बहुत अच्छे से समझेए अब देख लिजे dear अब इसके आगे वाले हम लोग को अच्छे से समझते हैं तो इसका मतलब क्या होता है कि a belongs करता है to a को a belongs to a जो a है यह belongs करता है a को ठीक है समझ रहा गया तो यह जो symbol इसका होंगे कुछ इस तरीके से होंगे देखाई दे रहा है आपको पुराना बुक है न यार यह इस तरीके से इसका symbol है इस तरीके से तो यह belongs हो गया ठीक है तो याद रखिएगा कि अगर कोई set है a और उसके अंदर a element है तो इसका मतलब क्या होगा कि a belongs to a ठीक है इसका मतलब होगा a belongs to a और इसको हम इस तरीके से भी write कर सकते हैं a belongs to a यह जो e लिखा हुआ है इसको belongs to बोलेंगे सबज़गा गया dear इसको बोलेंगे belongs to ठीक है if b is not if b is not an element of a set a, माल लिजे b जो है set a का element नहीं है तो इसको हम इस तरीके से denote करेंगे b does not belongs to a ठीक है यहाँ पर देख लिजे एक बार मैं आपको बताने की कोशिस करूँगा यहाँ पर ध्यान देजिए आप यहाँ पर a belongs to a और b does not belong to a ठीक है तो इसको हम क्या पढ़ेंगे belongs to belongs to और इसको क्या पढ़ेंगे हम does not belongs to पूरा रीट क्या करेंगे हम a belong to a b does not belong to a समझ भा गया तो यही मैं समझाना चाहता था next समझते हैं next समझते हैं b does not belong to a यह समझ भा गया अब देख लिजिए जो sets है यह दो method के होते हैं दो method से represent करते हैं first है roaster और tabular form roaster form बोलिए या tabular form बोलिए roaster form बहुत ही असान होता है या फिर आप उसको tabular form भी बोल सकते हैं जो बहुत ही write करना बहुत ही easy होता है hello की तरह होता है यह ठीक है आप आराम से इसको कर लिजेगा set के अंदर या तो numbers होंगे या letters होंगे कुछ भी हो सकते हैं और आप उसको आराम से लिख भी लिजेगा लेकिन set builder form जो होते हैं इसको हम statement की form में लिखते हैं और यह हम लोगों को अच्छे से सिखना होगा यह हम लोगों को अच्छे से सिखना होगा set builder form समझ भाए गया roster वो लिए या tabular form वो लिए बहुत असान है लेकिन set builder form थोड़ा मतलब की दिक्कत करेगा लेकिन हमें सिखना है समझ भाए गया डियर हम लोगों को उसको सिखना होगा अब देख लिजी roster form और tabular form roster form कैसे होते हैं देख लिजी roster form जो होते हैं मैंने आप लिखा all the elements of a set देख रहे हैं यह set है इसके अंदर देख लिजी यह हमारा roster form में हो गया या इसको tabular form में आप बोल सकते हैं ठीक है यहाँ पर देख लिजी यहाँ पर यह question एक यहाँ पर है देखिए A है लिखा हुआ यहाँ पर देखिए यह A लिखा हुआ है लिखा हुआ है न the set of all natural numbers which divides divide 42 is जो 42 से divide देने वाले हैं वो यह सब number है और curly bracket के अंदर close कर दिया गया है इसका मतलब कि यह set है ठीक है तो यह कितना असान है तो यह जो लिखा हुआ है curly bracket के अंदर number या हमारा tabular form में है ठीक है समझ भया गया या फिर आप उसको रोस्टर form भी बोल सकते है कोई दिक्कत नहीं है ठीक है next अब यहाँ पर आगे समझते है यहाँ देख लीजे dear the set of all vowels in the English alphabet vowels होते हैं न A E I O U तो यह set के अंदर curly bracket के अंदर लिखा हुआ इसका मतलब यह set है तो यह जो लिखा हुआ है यह क्या है टेबुलर फॉर्म में है यह रोस्टर फॉर्म में है यहाँ पर भी सी नमबर देख लीजिए the set of odd natural numbers is represented by one, three, five, dash, dash, dash है न यह curly bracket के अंदर close है तो इसका मतलब यह मेरा set है लेकिन यह जो set है ठीक है कितना असान तरीके से लिखे गए है अगर हम आपसे कहें कि यह बाबु बताओ एक set लिखो यह जो less than 10 है natural number ठीक है natural number less than 10 तो क्या लिखेगा one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine 10 से less than है तो यह तब लिख दिजेगा तो यह हम उने लिख दिया तो यह हमारा register form में हो गया या फिर आप इसको बोल सकते हैं या tabular form में हो गया समझभा गया तो यह बहुत आसान होता है यह भी समझभाएगा यह यहाँ पर देख लिजे एक और खास बात है जो हम लोग को जानना जरूरी है यह school लिखा हुआ है तो school का S, C, H O दो बार है लेकिन याद रखिएगा हम set में एक बार ही use करेंगे repeated word को ऐसा नहीं कि दो बार O है तो दो बार O लिखेंगे बिलकुल नहीं एक बार ही हमें लिखना होगा कितना भी repeated word हो उसे हमें एक बार ही लिखना होगा तो O को हम एक बार ही लिखेंगे फिर L तो यह school का उसको हम set में इस तरीके से represent करेंगे ठीक है या फिर इसको आप आगे पीछे भी करके देख रहे हो H है फिर O है फिर L है फिर C है फिर S है तो आगे पीछे भी कर लीजिएगा तो इसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा दोनों हमारे सेटे ही कह लाएंगे क्लियर समझ में आगया दा ओर्डर ओर्डर का मतलब आप पहले इसको लिखिए या इसको लिखिए किसी को भी पहले लिखिए S-C-H-O-L-H-O-L-C-S यानि कि ओर्डर इधर उधर है तो ओर्डर इधर उधर है तो ये No Reliance मतलब कोई भी इसमें दिकत नहीं है अराम से ये सेट हो गए क्लियर ये समझ बागा दियर अब नेक्स समझते हैं जो आपको सीखना होगा ठीक है जो हम लोग एक्जामपल में बहुत अच्छे तरीके से सीखेंगे वो है In Set Builder Form यही तो है Set Builder Form Set हमारे दो तरह के होते हैं एक होता है Roaster Form या फिर आप Roaster Form को Tabular Form भी बोल सकते हैं और दूसरा होता है Set Builder Form इसको जब भी हम लिखते हैं तो Statement की Form में लिखते हैं ठीक है जैसे कि यहाँ पर देख लीजिए यह Set है न A E I O U यह Set है लेकिन इसको हम Statement की Form में लिखते हैं ठीक है वावेल यानिकि V is equal to the set of X such that यह dot dot दो पॉइंट है dot dot उसको such that भोलेंगे the set of X such that X is a वावेल in English alphabet ठीक है तो यह हमारा Statements की Form में लिखते हैं Set Builder Form को याद रखिएगा देख रहे हैं Statement की Form में हैं English में लिखा हुआ है और यह सब क्या था नंबर में लिखा हुआ था समझ में आया डियर यह सब है यह भी हमारा एक से टी होता है लेकिन यह यह सेट बिल्डर फॉर्म में लिखते हैं दा सेट ओफ एक्स सच डेट एक्स इस अ निचुरल नमबर एंड ठीरी एक्स जो है लेस देन ग्रेटर देन ठीरी एंड लेस देन तेन इस तरीके से पढ़ेंगे इसको क्या पढ़ेंग होगा तो चार पांच चेस साथ आठ नौ चेंट नमबर होंगे नाइन तक होंगे समझ बाघ्या तो यह इसर्टीमान की आपको देखने को मिलेगा चलिए नेक्स्ट वीडियो अब आप देख लिजिए एक्जांपल 5 आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा